इस वीडियो में आप जानेंगे बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो एक प्रॉपर्टी सेल करने के काम आती हैं। सबसे पहली भावना, जब भी कोई व्यक्ति प्रॉपर्टी परचेज करता है, हम इसी को रिवर्स साइकोलॉजी में यूज करेंगे। आपको बेचनी है, पर जब आप कभी किसी प्रॉपर्टी को परचेज करते हैं तो सबसे पहली भावना आती है कि ये मेरे लिए राइट सॉल्यूशन है क्या, जो मैं चाहता हूं क्या ये वो चीज है क्या। तो ये जो भावना है ये गवर्न करता है नॉर्थ का एन फाइव देवता, जिसे हम कहते हैं सोमा। सबसे पहली प्रॉपर्टी है। जब भी किसी व्यक्ति को कोई भी चीज खरीदनी हो, घर है, प्रॉपर्टी है, कोई दिनचर्या का सामान है, या किसी भी चीज को जब भी एक इंसान अपने पास लेके आता है तो वो सबसे पहला इस थॉट को समझने की कोशिश करता है, या सबसे पहली भावना जो उसके मस्तिष्क में प्रगाढ़ होती है वो ये होती है कि क्या ये राइट सॉल्यूशन है मेरी प्रॉब्लम्स का, क्या यही चीज के लिए मैं काफी दिनों से सर्च कर रहा था। तो ये सोमा की एक्टिविटी या सोमा के वजह से ये भावना आती है किसी भी प्रोडक्ट को यस करने से पहले। तो यही चीज जब एक व्यक्ति एक वातावरण में जाता है, अब वो वातावरण लेना चाहता है, तो जब वो उस वातावरण में जाता है तो उस वातावरण में भी यही थॉट उसके दिमाग में चलता है कि क्या ये सबसे अच्छी चीज है मेरे लिए, क्या यही घर की तलाश मैं बहुत दिनों से कर रहा था। तो सोमा एनर्जी फील्ड अगर वीक है या कटी है या उस पर कोई ऐसी नेगेटिव एक्टिविटी हो रही है जिस वजह से उसके इस थॉट प्रोसेस को कंप्लीटेशन नहीं मिल रहा, तो हम सोमा पे इस एनर्जी को रीएस्टेब्लिश करेंगे। अब इसी के साथ साथ थोड़ा गौर फरमाइए, जब भी आप किसी प्रॉपर्टी को खरीदते हैं तो आपके अंदर एक भावना आती है, क्या लोग मुझसे यहाँ मिलने जुलने आ पाएंगे? ये जो मेल जोल की भावना है, ये जो मिलाफत की भावना है, ये भावना है आर्यमा की। आर्यमा या कहिए ईस्ट का ये देवता अगर उस प्रॉपर्टी में कटा होगा, कोई वॉशरूम होगा या कोई इम्प्योरिटी होगी उसमें, तो मेल जोल नहीं करा पाएंगे। अब यही मेल जोल को और अगर मैं एक्सपांड करने की कोशिश करूं तो एक प्रॉपर्टी को बेचने के लिए ब्रोकर मेल जोल कराता है बायर और प्रॉपर्टी ओनर के बीच में। तो कई बार मैंने देखा है अगर आर्यमा के स्थान पे किसी भी प्रकार की कोई इम्प्योरिटी है तो ये प्रॉपर्टी ब्रोकर के माध्यम से नहीं बिक पाती, तो हमारे एफर्ट्स बढ़ गए ना। और वही चीज जब कोई व्यक्ति उस घर को देखने आता है तो पसंद करते करते उसके अंदर ये भावना प्रगाढ़ हो जाती है कि लोग मुझसे यहाँ मिलने जुलने नहीं आ पाएंगे। इसी के साथ साथ आर्यमा जो है उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र का अधीश देव है। उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र दो लोगों को मिलवाने के लिए बहुत सहायक होता है। ये कुछ ऐसी भावनाएँ हैं जो हर व्यक्ति के दिमाग में हमेशा चलते रहती है। इसी के साथ साथ और आगे चलते हैं तो एक भावना कि कोई मुझे इस प्रॉपर्टी में देखेगा तो क्या बोलेगा, कोई मुझे इस प्रॉपर्टी पे देखेगा तो क्या बोलेगा। जाहिर सी बात है, व्यक्ति समाज की तरफ अपना एक दायित्व को नजर में रखता है। नजर में देखना, इस तरीके की जितनी भी भावनाएँ हैं, ये भावना को खराब करना या बनाना वेस्ट में वरुण का काम है, डब्ल्यू फाइव का। वेस्ट के वरुण की अगर मैं और बात करूँ, ये वो स्थान है जहाँ हमारे पुराने मंदिरों में भगवान की मूर्ति रखी जाती है। आप किसी भी पुराने मंदिर में देखेंगे तो भगवान की मूर्ति, इवन चर्चेस में भी भगवान की जो मूर्तियाँ हैं वो वेस्ट वरुण के स्थान पे रखी जाती है। और आप जब भी वहाँ खड़े होके, जब भी उनके सामने खड़े होके आप कोई विश मांगते हैं तो आप मित्र के स्थान पे खड़े होते हैं। ये देवताओं के स्वरूप मैंने आपको बातों बातों में बताया। तभी ये कहा जाता है कि भगवान सब देखता है। तो अगर घर के अंदर ये एनर्जी फील्ड डिस्टर्ब होगी, वॉशरूम कटे होने के वजह से या किसी इम्प्योरिटी के वजह से, या उसकी एनर्जी कम होगी, तो व्यक्ति को हमेशा ये डर लगा रहेगा और यही चीज स्ट्रांग होगी तो व्यक्ति को लगेगा अरे ये सही जगह है, ये सही जगह है। फिर इसी के साथ साथ एक और भावना जो दिमाग में प्रगाढ़ हो जाती है, क्या मैं किसी भी वार से सुरक्षित हूं? क्या इस जगह पे मुझे सही सिक्योरिटी सिस्टम, सही कैंपस और सही लोगों के बीच में हूं? होता है ना कि मैं दुनिया का वार इस जगह पे झेल सकता हूं। तो ये वार की जो भावना है, ये अगर खराब होगी तो व्यक्ति को उस जगह पे हमेशा एक डर बना रहेगा, और ये अगर ठीक होगी तो इंसान का मनोबल बढ़ जाएगा। तो ये होता है एन टू के अधीर के वजह से। कुछ पुराने वास्तु चक्र में अधीर की जगह पे नागा भी लिखा हुआ है और अभी कुछ नए वास्तु चक्र में अधीर लिखा है। अधीर देवता है अटैकर। एक व्यक्ति के शरीर में जो बीमारियों से लड़ने की शक्ति देता है या कहें एनिमीज को अटैक करता है, वो है अधीर देवता की वजह से होता है। वही देवता अगर भवन में व्यवस्थित है तो हमेशा व्यक्ति का मनोबल बढ़ जाता है और चीजें वो और अच्छे से और साहस से कर पाता है। अब एक भावना, ऐसे कर लेंगे, ये लगा लेंगे, यहाँ पर कमरा बना लेंगे, यहाँ पर बेडरूम लगा लेंगे, यहाँ पर किचन आ जाएगा। ये जो एक इनसाइट्स आते हैं ना किसी प्रॉपर्टी में जाके, मैंने शुरुआत में कहा कि कई बार आपका दिमाग बंद पड़ जाता है और कई बार आपका दिमाग एक्सेलरेट हो जाता है, डबल गति से काम करने लग जाता है। तो ये जो चीज़ें हैं या कहें ये जो इनसाइट्स हैं, ये हमें देता है सूर्य देवता, ई फाइव का सूर्य देवता। सूर्य देवता रोशनी है जो हमारे दिमाग में नए नए कामों को करने के लिए बहुत मददगार साबित होती है। और सूर्य ही आर्यमा देवता के साथ मिलान करके एक प्रोसेस को मैनिफेस्ट करने के बहुत काम आता है। वैसे ही शादियों में भी सूर्य देवता, अब ये मनोभाव है, इन मनोभाव के बहुत सारे कॉम्बिनेशंस बन सकते हैं। तो शादियों में भी सूर्य देवता और आर्यमा देवता का बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन रहता है। अब छठा खाना, थोड़ा सोच के देखिए, कभी जब आप प्रॉपर्टी परचेज कर रहे हैं तो आपको ये नहीं महसूस होता कि क्या मैं अपने पैसे खराब तो नहीं कर रहा। ये सबसे बड़ी प्रगाढ़ भावना है जो सब कुछ होने के बाद दिमाग में हावी हो जाती है, क्या मेरे पैसे खराब तो नहीं हो रहे यहाँ पर। तो खराब एस एस डब्ल्यू कई बार आपने सुना होगा, उसमें भी जो भिंगराज है, एस सेवन का जो देवता है, वो इस भावना को निरंतरण में लेके आता है या कंट्रोल करता है। कई बार बहुत अच्छी चीज भी हमें कम दामों में मिल रही होती है तो भी हम ये सोचते हैं कि हमारे पैसे वेस्ट हो रहे हैं। और कई बार बहुत ऐसी चीज जो कि बहुत मूल्य में कम है वो भी महंगे दामों में मिल रही होती है तो भी व्यक्ति पैसे दे आता है। ये जो पैसा देने की भावना है, और इसी चीज पे जब नेगेटिव इफेक्ट होता है या नेगेटिव रूप से ये प्ले करने लगती है तो ये हमें वेस्टेज लगने लगती है कि हम अपने पैसों को खराब तो नहीं कर रहे। तो भिंगराज पे किसी भी प्रकार का नेगेटिव एक्टिविटी जो उसके अनुकूल नहीं है होने से ये भावना एंड में बहुत ज़्यादा हावी हो जाती है। और एक सेवेंथ भावना एक और है, एक सातवीं भावना और है, एक इन्वेस्टमेंट को कराने के काम आती है। ये मैंने सबसे ज़्यादा पाई है इन्वेस्टर्स के दिमाग में। एक इन्वेस्टर होता है ना जो प्रॉपर्टी पे इन्वेस्ट करता है, और आप बाय कर रहे हो तो जाने अनजाने आप भी इन्वेस्ट कर रहे हो, तो हमेशा एक इन्वेस्टर के दिमाग में ये चलता रहता है, क्या मैं यहाँ फंस तो नहीं जाऊंगा। ये जो फंसने की बात होती है ना, ये फंसने की भावना अगर खराब है तो क्रिएट करेगी कि फंस रहा हूं, और अगर ठीक है तो ये दिमाग को इंडिकेशन देगी कि बढ़िया है, मैं फंसूंगा नहीं। तो ये होता है पुषा के वजह से। एस टू का देवता है, इसका भी एक नक्षत्र है, वो है रेवती नक्षत्र। उसके बारे में अगर आप पढ़ेंगे तो वेदों में लिखा है कि वर को जो वधु मिलती है उसको वर के घर तक पहुंचाने का काम ये कराता है। मतलब मान लीजिए एक ट्रांसपोर्टर भी है ये।
एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाता भी है। ये हमारे पैसेजेस भी हैं, पैसेजेस जो रोड रास्ते होते हैं ना, तो वहीं इंसान फंसने जैसा महसूस करता है। तो ये जो फंसने की भावना है ये एस टू के वजह से उसके दिमाग में हावी हो जाती है या कम हो जाती है। आज इन सात भावनाओं के बारे में मैंने आपको जानकारी दी। अगर आप किसी प्रॉपर्टी को खरीदते भी हैं तो भी ये सात भावनाएं हमेशा आपके दिमाग में हावी रहेंगी और उसी चीज को जब आप बेचने जाते हैं या बेचते हैं तो भी ये सात भावना सामने वाले के अंदर भी हावी होगी। पिछले वीडियो में मैंने जो भावनाओं के बारे में बताया वो काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स है और लोगों ने उसे अप्लाई करके अपने वातावरण को संतुलन में भी लाया। अगर आपने नहीं देखा है वो वीडियो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसका लिंक डाल दे रहा हूँ। इसके अलावा अगर आप किसी प्रॉपर्टी को सेल करना चाहते हैं और बहुत दिनों से उसे सेल नहीं कर पा रहे हैं तो मैं या कहिए Vastu Guruji पूरी मदद कर देगा आपके मैप में इसको ग्रिड करके आइडेंटिफाई करना, उसके अलावा इस पे उपचार डालना कि कौन से उपचार लगाए जा सकते हैं। कुछ भावनाओं को हम कम करके भी उपचार लगा सकते हैं, कुछ भावनाओं पे हम बढ़ा के भी उपचार लगा सकते हैं। तो इनके उपचार सारा कुछ सजेशन एक छोटे से पैकेज के रूप में आपको मिल जाएगा, तो चाहें तो ट्राई कर सकते हैं। और इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं। राजा हो आप। धन्यवाद।